स्वागत है आप सबका South Africa tour of West Indies के अंदर। ये दूसरा टी ट्वेंटी I है जो खेला जाएगा sabina park kingston Jamaica के ऊपर। मैच टाइमिंग है रात के साढ़े बारह बजे। तो सबसे पहले पिछले मैच के समरी की बात करते हैं। हुआ क्या इसके अंदर टॉस जीता साउथ अफ्रीका ने पहले गेंदबाजी का फैसला किया। वेस्ट इंडीज जवाब के अंदर एक सौ छिहत्तर का टारगेट देती है आठ विकेट के नुकसान पे। बहुत अच्छा स्कोर बनाया because of their captain Brandon King आते हैं 79 करते हैं 45 गेंदों के अंदर। कमाल की इनिंग्स थी वो, अपने घर के ऊपर जमाइका के अंदर एग्जीबिशन दिया उन्होंने। काइल एमर्स ने चौंतीस किया 25 गेंदों में रोस्टन चेस ने इनिंग्स को एंकर किया 32 किया 30 गेंदों के अंदर नाबाद। मैथ्यू फोर्ड से पांच बने। ऑटेनियल बटम अपने डेब्यू के दिन एक यादगार स्पेल डालते हैं, तीन ओवर के अंदर 26 रन दिया, आई मीन चार ओवर में 26 रन दिया, तीन सफलता मिली। फेकलोकायो को भी यहाँ पे तीन विकेट मिले, कॉटजा को एक। साउथ अफ्रीका ही चेस करने एक सौ सैंतालीस पे ऑल आउट हो गई। रीजा हेंड्रिक्स का बल्ला बोला, इन्होंने छह छक्के मारे इस मैच के अंदर, 87 की पारी खेली इक्यावन गेंदों के अंदर। ब्रिट्ज़के ने 19 बनाया, रेसेवन डुडुसिन 17, कप्तान थे रिकल्टन ने छह किया। गुदेकेश मोटी ने तीन सफलता मिली इसको 25 रन खर्च करके चार ओवर में। मैथ्यू फोर्ड को भी तीन और बर्ड मुक्कॉय को दो, रोस्टन चेस को एक विकेट मिला और वेस्ट इंडीज यहाँ पर 28 रन से पहले मैच को जीत लेती है और इस तीन मैच की सीरीज को वन जीरो से लीड कर रही है। तो let's see क्या होता है इस आने वाले दूसरे टी ट्वेंटी के अंदर। मस्ट विन गेम है साउथ अफ्रीका के लिए अगर इस सीरीज के अंदर जीवित रहना है, क्योंकि वेस्ट इंडीज की तरफ से कई बड़े बड़े प्लेयर रेस्टेड थे लास्ट गेम के अंदर, उसमें होल्डर भी नहीं खेला था, रमोरियो शेफर्ड भी नहीं खेला था। तो ये जो साउथ अफ्रीका की टीम थी इसमें थोड़े बड़े क्रिकेटर्स हैं, de Kock, Rassie van der Dussen, Coetzee, ये सब आईपीएल खेलते हैं, ठीक है। रेसी खेल चुका है, अब नहीं खेल रहा और बड़ा प्लेयर है। तो बहुत सी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, पिच यहाँ पर कैसे रहती है, स्टैट्स क्या कह रहे हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। sabina park के ऊपर मैच है, यहाँ पर चौबीस मई को मैच खेला गया West Indies versus South Africa का, जिसकी मैंने भी आपको पूरी मैच समरी बताई। हुआ कुछ नहीं इस गेम के अंदर, 175 बना आठ विकेट के नुकसान पे, साउथ अफ्रीका इसको चेस करने आई, एक सौ सैंतालीस पे सिमट गई। इससे पहले यहाँ पे वेस्ट इंडीज का मैच था न्यूजीलैंड के खिलाफ, 145 बना और सामने वाली टीम ने इसको 150 बना लिया था, 150 दो विकेट के नुकसान पे और 19 ओवर में चेस कर लिया। 215 बना, चेसिंग टीम 125 बनाती है, 185 बना, चेसिंग टीम एक सौ बहत्तर, 176 बना, चेसिंग टीम एक सौ छप्पन बनाती है। तो वेस्ट इंडीज यहाँ पे सात में से चार मैचेस जीती है, साउथ अफ्रीका एक मैच खेल के यहाँ पे हारी है। बैटिंग फर्स्ट को एडवांटेज मिलता है, हमने बात करी थी स्पिनर्स को सेकंड इनिंग्स में यहाँ पे हेल्प मिलती है। तो छह मैचेस बैटिंग फर्स्ट, तीन मैचेस चेस करते हुए जीते गए। प्रति ओवर आठ के आसपास रन बनते हैं। और जो यहाँ पे लास्ट मैच था वेस्ट इंडीज साउथ अफ्रीका का, बारह विकेट पेसर का, चार विकेट वहाँ पे स्पिनर्स के नाम थे। अभी तक जो चार मैचेस जिस वेन्यू पर हुए हैं, पेसर्स ने बत्तीस विकेट निकाला, पहली पारी में इक्कीस, दूसरी पारी के अंदर ग्यारह, right arm pacer twenty four, left arm pacer आठ, स्पिनर के उन्नीस विकेट है, पहली पारी में तीन, दूसरी पारी के अंदर सोलह। तो सेकंड इनिंग्स में क्लियर कट यहाँ पे स्पिन टू विन फॉर्मूला है। पिछले गेम में स्पिनर्स ने कितने ओवर डाले थे यहाँ पे, दो, रॉस्टन चेस ने सेकंड इनिंग्स में एक डाला था, फैबियन एलन ने तीन ओवर यहाँ पर हो गए, चार चार डाले थे मोटी ने और फैबियन एलन ने, तो ग्यारह ओवर स्पिन के हमको देखने को मिले थे सेकंड इनिंग्स में from the West Indies team. तो स्पिन is the key और सेकंड इनिंग्स में। ऑफ स्पिनर्स का चार, लेग स्पिनर्स का चार, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का ग्यारह विकेट है। ये पिच देखो आप, ये जो पिच की खासियत थी वो क्या थी, एक एंड पे पिच पे ग्रास थी, दूसरे एंड पे ग्रास नहीं थी। ये पिच आप देखो, आपको ग्रास दिखेगी इस तरफ और एक एंड पे बिल्कुल भी ग्रास नहीं थी। ये देख सकते हैं आप पिच। और स्क्वायर बाउंड्रीज यहाँ पे 64 एंड 65, सामने की बाउंड्री 72 मीटर्स है। तो देखते हैं इस गेम के अंदर क्या होता है। एक अच्छा सरफेस आपको रन प्रोड्यूस करता हुआ दिख सकता है। इससे पहले जब हमने 2022 के अंदर करीबन डेढ़ साल पहले कोई सीरीज देखी थी तो पिच यहाँ पर इस तरह से थी। उस टाइम पिच ज़्यादा बेहतर लगी मेरे को, अभी भी अच्छी है। अब तो आपको पता है प्लेयर्स का इंटेंट क्लियर है, see the ball hit the ball, उनको फर्क नहीं पड़ता कौन बॉलिंग कर रहा कौन बॉलिंग नहीं कर रहा। वो आते हैं अपने आप को एक्सप्लोर करते हैं। पिछले मैच की ब्रेंडन किंग इनिंग्स आप देख लो, हाईलाइट्स अगर आपने मैच देखा तो बहुत बढ़िया, हाईलाइट्स देखना आपको मजा आ जाएगा, कमाल की नॉक थी। रीजा हेंड्रिक्स को आप देखिए कितनी अच्छी से उन्होंने काम को पोस्ट इनिंग्स को बिल्डअप किया था। तो let's say क्या होता है इस गेम के अंदर। दोनों टीम्स ने आपस के अंदर 20 मैचेस खेले हैं, वेस्ट इंडीज जीती है 9, साउथ अफ्रीका 11 जीती है। तो अच्छी बैटल होगी, ये देखने लायक मैच होगा, क्रंच गेम होने वाला है। वेस्ट इंडीज चाहती है सीरीज को अपने नाम करे, साउथ अफ्रीका अपने हाथ से सीरीज को जाने नहीं देगी। ब्रेंडन किंग ओपन करेगा along with Johnson Charles. Kyle Mayers आपको वन डाउन दिखते हैं। पिछले गेम में फ्लेचर टू डाउन लिस्टेड थे बट रॉस्टन चेस को भेजा गया। Fabian Allen, Romario Shepherd, Akeal Hosein, फिर आपको दिख जाएंगे मैथ्यू फॉर्ड, गुडाकेश मोटी, शमार जोसेफ का पिछले गेम में डेब्यू था। साउथ अफ्रीका की बात करते हैं, Quinton de Kock, Reeza Hendricks open करेंगे, Ryan Rickelton one down, Matthew Breetzke, Rassie van der Dussen, Wiaan Mulder and Phehlukwayo, Phehlukwayo कहते हैं वैसे इसको, एनरिच नोकिया, ब्यॉन फोर्टीन, तबराइज शम्सी और ओटनील बार्टमैन आपको दिख जाएंगे। ब्रेंडन किंग की बात करते हैं, चार मैचेस में एक सौ उनचालीस रन, एक सौ चौहत्तर का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट एक छत्तीस उनहत्तर, उन्यासी बोलेंगे ना सेवेंटी नाइन को, उन्यासी अस्सी, हाँ, तेईस चेस के ऊपर है। वेन्यू के ऊपर तीन मैचेस में एक रोना एक सौ इक्यानवे रन है। फिफ्टी नाइन सेवेंटी नाइन चेस के ऊपर फिफ्टी थ्री, आज तक तीन मैच अपने घर के ऊपर खेला है, तीनों मैचेस में हाफ सेंचुरी है। मतलब प्लेयर होता है ऐसा हो, अपने घर पे खेलो तो सीना तान के खेलो। जॉनसन चार्ल्स पांच मैचेस में one seventy nine run, one eighty five का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट एक सौ अठारह वो इनिंग्स कौन भूल सकता है, एक सौ अठारह वाली, ये शायद एक साल पहले आई थी, पिछले साल दो हज़ार तेईस के अंदर, जस्ट आईपीएल से पहले। याद करो आप, super sports park Centurion I think वो मैदान था, वही लग रहा है मेरे को। वेन्यू के ऊपर पाँच मैचेस में चौसठ रन है, जीरो बीस बारह एक चेस के ऊपर इकतीस है। काइल मैट्स, काइल मैट्स चार मैचेस में एक सौ आठ रन, लास्ट गेम में विद द बैट अच्छे दिखे थे ये। वेन्यू के ऊपर पाँच मैचेस के अंदर पचपन रन है, नाइन्टी थ्री का स्ट्राइक रेट है, लेकिन लास्ट गेम बहुत अच्छा रहा इनका। रॉस्टन चेस आईपीएल की भड़ास निकाल रहे हैं ये काइल मेयर्स। रॉस्टन चेस का तीन मैचेस में फोर्टी टू रन है, बैटिंग फर्स्ट छह बत्तीस नाबाद, चेस के ऊपर चार नाबाद, वेन्यू के ऊपर बत्तीस नाबाद है और एक विकेट भाई ने निकाल रखा है इस वेन्यू के ऊपर। जो लास्ट गेम में आया था रियान रिकल्टन को स्टंपिंग करवाई थी, जितना मुझे याद आ रहा है। एंडर फ्लेचर आठ मैचेस में 83 रन है, बैटिंग फर्स्ट एक चेस के ऊपर जीरो जीरो चार दो ग्यारह तीस पैंतीस, वेन्यू के ऊपर सात मैचेस में वन एटी फोर रन, एक सौ पाँच का स्ट्राइक रेट है। फॉर्म एक चौरासी नाबाद, तिरपन तैंतालीस तेरह तिरपन जीरो पैंतालीस ग्यारह ग्यारह बाईस नाबाद। फैबियन एलन पांच मैचेस में 68 रन से 197 का स्ट्राइक रेट, दो विकेट, 7.6 की इकोनॉमी है। पिछले गेम में पूरे चार ओवर स्पेल डाला, मैं एक्सपेक्ट बिल्कुल नहीं कर रहा था, बट सेकंड इनिंग्स में हल्का सा लगा कि डाल सकते हैं, मतलब वो थोड़ा सा ऐसा नहीं था, बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड हो गया। सेकंड इनिंग्स में आप उम्मीद रख सकते हो कि स्पिनर्स डालेंगे। साउथ अफ्रीका की तरफ से रीजा हेंड्रिक्स के पता चार ओवर डाल जाए सेकंड इनिंग्स में, भरोसा नहीं है। पिछले गेम में एक ओवर डाला था भाई ने। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में तिरसठ रन है। अकील हुसैन पिछले गेम में एक ओवर में चौदह रन दिया, फिर बॉलिंग ही नहीं कराई इससे। प्रीमियम बॉलर था इस टीम का, पांच मैच में दो विकेट, वेन्यू के ऊपर चार में दो विकेट्स है। मैथ्यू फोर्ड का तीन wicket ball second, last game में बहुत अच्छा स्पेल आया, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा था इसका, हमने देखा था नेपाल में जाके अच्छी बॉलिंग कर रहा था। गुडाकेश मोती का तीन विकेट बॉल सेकंड, वेन्यू के ऊपर भी तीन विकेट बॉल सेकंड है, अच्छा बॉलर है। बॉल को हमेशा, इसकी खासियत क्या है, अगर आप इसका रिलीजिंग पॉइंट देखोगे ध्यान से, जहां से बॉल रिलीज करता है ये बैटर को टेम्प करवाता है आगे खेलने के लिए, फिर जैसे बैटर्स को खेलने जाएगा वहां से बॉल शार्प टर्न लेती है। तो इस बंदे के पास ड्रिफ्ट है जो हम कहते हैं, कई स्पिनर्स के पास बहुत कम होता है आज के टाइम पे, ड्रिफ्ट बहुत कम स्पिनर्स के पास है, सीरियसली कह रहा हूँ मैं। अकील हुसैन के पास ज़्यादा ड्रिफ्ट नहीं है, गुडाकेश मोती के पास बहुत अच्छा है अगर आप ध्यान से देखें तो। शमार जोसेफ का एक मैच में एक विकेट है, बॉलिंग सेकंड करते हुए। वर्ल्ड क्रिकेट में यार बहुत कम बॉलर के पास ड्रिफ्ट है। शमार का एक में एक विकेट था। रॉबर्ट मकॉय तो बहुत अच्छी बॉलिंग करता है, पिछले गेम में तो तीन ओवर डाल गया, पंद्रह रन दिए, दो विकेट निकाला, चार ओवर डालता तो I think तीन चार विकेट इसको ऐसे मिल जाते हैं। इस टीम के अगेंस्ट कमाल की गेंदबाजी करी है। रोमारियो शेफर्ड का तीन मैचेस में 88 रन है, एक विकेट है। वेन्यू के ऊपर तीन मैचेस में 49 रन से एक विकेट। खेलता है तो must pick, same for the holder, must pick होगा, खेलेगा तो कैप्टन वाइस कैप्टन सी पिक हो सकता है। एलिक एथनेस खेलेगा तो मिडिल ऑर्डर में, वरना मुश्किल है खेलना। Hayden Walsh junior the leggy bowling second में ही रखिए टीम के अंदर। मैथ्यू फोर्ड का था पिछले गेम में पहला, बारहवां, बीसवां। इस टीम ने सात बॉलर का इस्तेमाल किया, थोड़ा गलत होता है फैंटेसी प्रोस्पेक्टिव से जो सात सात बॉलर इस्तेमाल हो रहे हो। रोस्टन चेस का दूसरा दसवां, शमार का तीसरा पांचवा अठारहवां, अखिल का चौथा, फैबियन एलन छठवां नौवां सत्रहवां उन्नीसवां, मतलब सत्रहवां उन्नीसवां, सोचो एक बार आप। अवार्ड हो गए सातवां चौदहवां सोलहवां, गुडेकेश मोटी आठवां, ग्यारहवां, तेरहवां, पंद्रहवां ओवर था। अब देखते हैं क्वेनी डिकॉक को। दस मैचेस में चार सौ सत्ताईस रन, एक सौ पैंतालीस का स्ट्राइक रेट, दस कैच, तिरपन की, तिरपन नहीं, तैंतालीस की औसत है। बहुत अच्छा आंकड़े इस बंदे के, पता नहीं लास्ट गेम में कैसे चार पे आउट हो गया, निक लग गई और सीधा कीपर के हाथ में गेंद गई। चार रन से चेस करते हुए जो लास्ट मैच में आया, उससे पहले फॉर्म नहीं था। चार बारह दो आठ जीरो चौवन दस उन्नीस, मतलब क्या ही कहने यार, बहुत खराब फॉर्म से आ रहे हैं ये। रिजा हेंड्रिक्स दस मैचेस में साढ़े तीन सौ रन, चौंतीस की औसत, एक सौ साठ का स्ट्राइक रेट है। बहुत डिटेल्स में इस प्लेयर के बारे में हमने बात करी थी, कितना इंपॉर्टेंट एसेट हो सकता है, और लास्ट गेम में दिखाया इसने। मैं कह भी रहा था राजस्थान रॉयल्स के लिए अच्छा रिप्लेसमेंट हो सकता था ये। टॉप ऑर्डर के अंदर टीकेसी जैसे प्लेयर्स को टीम ने साइन किया, इससे अच्छा रीजा को साइन कर देते, बट चलता है। अब पता नहीं टीकेसी आज खेलने वाला, जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ ना, राजस्थान और सनराइजर्स का क्वालिफाइड टू का मैच है, उसमें शतक बना दे, और अब मैं ऐसे कहूँ कि टीकेसी जैसे प्लेयर को साइन किया तो गालियाँ पड़ेगी मेरे को। रैन रिकल्टन छह रन से चेस करते हुए, वेन्यू के ऊपर भी छह रन चेस करते हुए, रिसेंट फॉर्म आप नीचे देख सकते हो, बहुत अच्छा था। लास्ट गेम में थोड़ा सा स्ट्रगल किया। ब्रिट्स गए उन्नीस रन चेस करते हुए, वेन्यू के ऊपर भी उन्नीस रन चेस करते हुए, रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा है। अटैकिंग क्रिकेटर अपने शॉट्स खेलता है, लाइक पृथ्वी शॉ, अभिषेक शर्मा, इस कैटेगरी का क्रिकेटर है। रेसी सात मैचेस में एक सौ सत्तावन रन, एक सौ ग्यारह का स्ट्राइक रेट, छप्पन नाबाद, दो बत्तीस एक, चेस के ऊपर छह, तैंतालीस नाबाद, सत्रह वेन्यू के ऊपर सत्रह किया लास्ट गेम के अंदर। वियान मुल्डर का दो में दो विकेट्स है, नौ रन है, सेवन पॉइंट सेवन की इकोनॉमी, वेन्यू के ऊपर जीरो रन चेस करते हुए। आ, देखते हैं क्या कर पाता है इस गेम के अंदर Wiaan Mulder. With the ball एक ओवर डाला था। फेलुकवायो अच्छे क्रिकेटर है, लास्ट गेम में तीन विकेट्स निकाले, बड़े क्रूशल स्पेल रहा है इस बंदे का, अच्छी बॉलिंग कराई थी। Keeper an eye, Bjorn Fortuin bowling second में अनड्रॉपेबल हो सकता है इस गेम के अंदर, बॉलिंग फर्स्ट में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। कॉटजिया एक मैच में एक विकेट है, ठीक स्पेल था, इतना खास नहीं कहूँगा बट अच्छा बॉलर है। एंगिडी क्या धुलाई भी भाई की, चालीस रन का स्पेल था इसका, विकेटलेस। मतलब आईपीएल में पिक नहीं हुआ, पिक नहीं हुआ, ये वर्ल्ड कप के स्क्वाड में रिजर्व में। ऑटोनियल बटमन भाई हेड्स ऑफ, क्या बॉलर है बंदा। मेरी मजाक भी बनी थी, मैंने क्या किया था पता आपको, दिल्ली कैपिटल्स की टीम में इस प्लेयर को एक मैच में प्लेइंग इलेवन में दिखा दिया था। मेरे को लगा यार ये साइन हो गया दिल्ली कैपिटल्स के थ्रू, मैंने कहीं पढ़ा था, वो गलत पढ़ लिया मैंने, वो मेरी गलती है, मैं खुद मानता हूँ, बट यार इसको साइन करना चाहिए था, बहुत अच्छा पिक होता है। एनरिच नोकिया सात मैचेस में आठ विकेट है, सिक्स पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी है और खेलेगा तो आप रखिए। शमशी शैमो बॉलिंग सेकंड में स्पेशल हो सकता है। पैट्रिक कुगर नकाबा पीटर लेग स्पिनर है, बहुत अच्छे फॉर्म में आ रहा है, दस मैचेस में कुछ सत्रह बीस विकेट निकाले थे इसने C S A T twenty cup में। पिछले गेम में ब्यॉन फोर्टन का पहला सातवां, I was shock to see, दो डाले। एंगडी का दूसरा छठवां, सोलहवां, बीसवां, कोटजे का तीसरा आठवां, चौदहवां, अठारहवां, ऑटोनियल बटमन का सातवां, नौवां, सत्रहवां, उन्नीसवां, फेल फेलुकवायो का था पांचवा, फेकलुकवायो का पांचवा, ग्यारहवां, तेरहवां, पंद्रहवां, वैन मुल्डर का दसवां, रिजा का था बारहवां ओवर। तो डेथ ओवर में मोस्टली डाला था एंगडी ने, कॉटजिया ने, ऑटोनियल बटमन ने, तीन बॉलर्स ने।
Brandon King nothing special, कोई खास मैचअप नहीं है, बहुत ही बढ़िया प्लेयर है। जॉनसन चार्ल्स वर्सेस शमशी, इक्यावन गेंद अठहत्तर रन, छह इनिंग्स में दो बार आउट हुआ है। चार्ल्स पिछले गेम में थोड़ा सा स्ट्राइक ना मिलने के कारण स्ट्रगल कर रहा था, फिर इसने एक ऐसे आड़ा तिरछा शॉट खेला, क्रॉस बैटेड, सीधा फील्डर के हाथ में गई डीप स्क्वायर लेग की तरफ। काइल मेयर्स अगेंस्ट बियॉन्ड फोर्टीन, दिक्कत होती है इनको, पांच मैचों के अंदर तीन बार आउट किया है, सोलह बॉलों में चौदह रन दिया है। कॉर्जिया ने बीस बॉल में पच्चीस रन देके पांच इनिंग्स में दो बार आउट किया है। रोस्टन चेस अगेंस्ट एंगिडी, तेरह गेंद इक्कीस रन, दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। फ्लेटचर का नहीं कोई खास मैचअप, फैबियन एलन का भी कोई खास मैचअप नहीं है। जसन होल्डर वर्सेस शमशी, उनचालीस गेंद तेईस रन, सात इनिंग्स में दो बार आउट कर रखा है। और तो और क्विंटन डिकॉक की बात करते हैं, जो इनका मैचअप अगेंस्ट होल्डर रहा है, ग्यारह इनिंग्स में दो बार आउट किया, बहत्तर गेंदों में एटी फाइव रन देके। रीजा हेंड्रिक्स अगेंस्ट रॉबर्ट मुकॉय, तेईस गेंद बत्तीस रन, बस एकमात्र मैचअप है इनका, सबको इसने बहुत अच्छे से खेला है। मैथ्यू फोर्ड को तो भाई साहब इसने छह बॉल में सत्रह मारे थे, फिर आउट हो गया लास्ट में जाते जाते। Ryan Rickelton against Roston Chase, चौदह गेंदों में छह रन, दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। और कोई मेरे को खास मैचअप नहीं लग रहा। कॉमन कैप्टन की बात करते हैं, रीजा हेंड्रिक्स, क्विंटन डिकॉक अलग जाना तो रोस्टन चेस है, फेलुक फेकलुक वायो है, ब्रैंडन किंग को आप रोटेट कर सकते हैं, होल्डर आपके पास बहुत अच्छा ऑप्शन है। पानी है भाइयों, अलग मतलब मत निकाल लेना। आगे चलते हैं जरा टीम्स की तरफ, वरना कहोगे भाई इतनी एनर्जी आ कहाँ से रही है इस बंदे में, क्या पी रहा है ये भाई इस बॉटल में मिला के। आ, टीम्स बना लेते हैं भाइयों और बहनों, ये बन गई टीम, नहीं बनी अब बनेगी। अब देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। डीकॉक मेरे लिए मस्ट, फ्लेटचर को आप बैक कर सकते हैं, कीपिंग से आपको वैल्यू देगा ये। लास्ट गेम में कीपिंग से ही बहुत पॉइंट्स दे गया। देखो आप, एक कैच एक स्टंपिंग, मतलब बीस पॉइंट तो बिना बैट को हाथ लगाए दिए इसने। जॉनसन चार्ल्स ओपन करा, ड्रॉप नहीं कर सकते। रिकल्टन भी टॉप ऑर्डर के अंदर है, फील्डिंग ऐसी जगह में खड़ा जहाँ पे बॉल आती है। आपको पता है पावर प्ले के अंदर दो प्लेयर्स ही बाहर होते हैं सर्कल के, तो उसमें से रिकल्टन एक था जो स्क्वायर लेग की तरफ, डीप स्क्वायर लेग की तरफ फील्डिंग करा था मिड विकेट वाले रीजन के अंदर, तो आपको कैचेस के पॉइंट्स दे सकता है। Brandon King, Reeza Hendricks, Kyle Mayers, Kyle Kyle Mayers को आप बैक कर सकते हैं, मैं लास्ट मिनट पे देखूंगा। रोस्टन चेस, सीरियसली को मेरा दिल था इस बंदे को लेने का, मेरे को लगा था ये और पक्का डालेगा। वन डाउन आपको रियान रिकल्टन दिख रहा था, ओपन क्विंटन डिकॉक कर रहा था। दो लेफ्टी अगर साथ में खेल रहे होते क्रीज में तो रोस्टन चेस पावर प्ले में दो डाल जाता आराम से, और शायद एक विकेट भी ले जाता। तो यहाँ से मैं बैक करूंगा फेकलू क्वायो को, अच्छा पिक है। यहाँ से कॉटजिया, अबर्ड मकॉय मेरे को एक स्पेशल प्लेयर लग रहा है, अच्छा स्पेल आ सकता है। और यहाँ से फिर गुडाकेश मोती इंपॉर्टेंट, ऑटोनियल बर्टमैन इंपॉर्टेंट है, एंगिडी को आप बैक कर सकते हैं, शायद मैं भी लास्ट मिनट पे ले लूँ, विकेट टेकर है। अकील हुसैन भी बहुत अच्छा प्लेयर होता है, लास्ट गेम थोड़ा सा इनका अप एंड डाउन चला गया। इलेवंथ प्लेयर आप ले लीजिए Kyle Mayers, Rassie van der Dussen, Roston Chase जो आपका दिल कह रहा है। फिलहाल मैं चले जाता हूँ, किसके साथ जाएं यार, सीरियसली कहूँ तो two down guarantee Roston Chase की नहीं है, फ्लेटचर आ सकता है। फ्लेटचर के नंबर्स अगेंस्ट this team बहुत खराब रहे हैं, मैंने कीपिंग की वजह से लिया था और बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर था इस वजह से। तो काइल मेट्स को ले लेते हैं, थोड़ा सा रिस्क है इस बंदे के साथ, अभी भी वही कहूँगा मैं। कैप्टनसी में मैं जाऊँगा मोस्टली दो सबसे टॉप ऑप्शंस है ब्रेंडन किंग और रीज़ा, दोनों ओपनर्स है, फुल टाइम होता है इनके पास इनिंग्स को बिल्डअप करने का। या डिकॉक आप जा सकते हैं, डिकॉक का फॉर्म कंसर्न है, तो ये दोनों को हम कर देते हैं। आप चाहे तो क्विंटन डिकॉक को भी कर लेना, लास्ट मिनट पे कीपिंग क्विंटन डिकॉक ही कर रहा है। तो देखते रहिए Stats Guruji. बहुत बहुत धन्यवाद, आपने टाइम दिया, अहमियत समझी। मैं कोशिश करूँगा आपको इस गेम में एक अच्छी टीम दे पाऊँ, अच्छा रिजल्ट दे पाऊँ और आपको वीडियो पसंद आएगी उम्मीद करता हूँ। मैं जय हिंद, वीडियो को शेयर कर दे हो सके। मिलता हूँ आपसे, दुआ में याद रखना।